देखे Soft Porn जिसमें Pornography नहीं होती है लेकिन Sexuality को Intentionally Reveal किया जाता है उस category को बोला जाता है Soft Porn जो कि ज़्यादा तर भोजपुरी फिल्मों में हुआ करती थी या फिर भट साप की फिल्मों में हुआ करती थी और लोगों को Intentions समझ में आती हैं कि आप दिखाना क्या चाह रहे हैं अगर आप फोटो खचाते वक्त भी कोई महंगी चीज को दिखाना चाहते हैं तो दिख जाता है Intention कि आप क्या दिखाना चाहते हैं अगर फोटो खचाते वक्त अगर आपने पाउं को भी आगे कर लिया है तो इसमें दिखता है कि आपकी इंटेंशन्स क्या है आप दिखाना क्या चाहते हैं तो इस गाने को जब आप देखोगे कि इसकी कैटेगरी क्या होगी रोमेंटिक सॉंग है या फिर सेक्स्वालिटी दिखाई जा रही है जिसको सॉप्ट पॉन बोला जाता है और एस आर के सहरूप खान एक ब्रांडेड नेम रोमेंटिक हीरो की एक इमेज हर घरी बदल रही है दूप जिन्दगी च्छाओ है कभी कभी है दूप जिन्दगी हर पल यहां जी भर जियों जो है समा कर हो नहो अब इतने बुरे दिन आ गए हैं कि भोजपरी फिल्मों से कॉम्पीट करना पड़ रहा है क्योंकि साउथ की फिल्मों ने तो बॉली विट को लगबग दबा ही दिया है माना कि कई सालों से बॉली विट फिल्में बहुत डाउन चल रहे हैं पर इसका मतलब यह तो नहीं है कि आप बिलकुल ही नीचा गिर जाओ क्योंकि अगर एक कैटेगरी भी देखा जाए तो एकता कपूर या भट साप की कैटेगरी को बिलॉंग करती है S.R.K की फिल्मों में सारुक खान की फिल्में फैमली के साथ देखा करते थी लोग एक रोमेंटिक हीरो एक इमेज सांसों में बड़ी बेकाराली आँखों में कही रत जगे कभी कही लग जाए दिल तो कहीं फिर दिल ना लगे अब इस गाने को लेकर के एक और बेबात खड़ा हो गया है कि दिपिका पादिकॉन ने भगवा रंग के बिक्नी पैनी हुई है जिसको लेकर के बेबात खड़ा हो गया है वो अलग मेटर है अभी केवल रॉमेंटिक हीरो के इमेज की बात कर रहे है ये रॉमेंटिक सॉंग तो है ही नहीं माना कि बहुत सी फिल्में फ्लॉप जारी ही सारुक खान की लेकिन उस इमेज को जो एक बनी हुई है रॉमेंटिक हीरो उसको तो डाउन करने की जरूत है नहीं क्योंकि पैसे कोई भी तंगी आई नहीं एक सिंगल इमेज बनाने में लोगों की पूरी जिंदगी निकल जाती है और बनी बनाई इमेज को लेकर के उसको बिगाड़ना क्योंकि हर एक हीरो की एक कैटेगरी है टाइगर श्रॉप को जब देखोगे तो एक एक एक्शन हीरो की इमेज है इमरान हासमी को देखोगे तो एक सेक्सवालिटी होती है भट साप की एक इमेज है कि एपलस मुवी चलती है देखे इंटेंशन तो आपको समझ में आती है कि सामने वाला क्या बोलना चाहरा है क्या दिखाना चाहरा है तो आपको पता है कि ये बी ग्रेट का गाना है और हीरो की केटेगरी भी बी और अबारही है इस तार उफ दी इवनिंग, the dreamy girl herself, शान्ती प्रिया आई ऐसी रात है जो बहुत खुश नसीब है चाहें जिसे दूर से दुनिया, वो मेरे करीब है कितना कुछ कहना है फिर भी है दिल में सवाल कहीं सपनों में जो रोज कहा है वो फिर से कहूं या नहीं आखों में तेरी अजब सी अजब सी अदाएं है दिल को बाना दे जो पतंग सासे ये तेरी वो हवाएं है तेरे साथ साथ ऐसा कोई नूर आया है चांद तेरी रोशनी का हलका सा इक साया है तेरी नजरों ने दिल का किया जो हशर असर ये हुआ अब इन में ही डूब के हो जाओ पार यही है दुआ